हेलो फ्रेंड्स, आज हमने बनाई है RAGDA PATICE. ये एक बहुत ही फेमस STREET FOOD है और सब लोग इसको बड़े शौक से खाते हैं और बनाने में भी बहुत आसान है, खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो यहाँ पैटीज़ के लिए हमने एक बहुत अच्छा शॉर्टकट यूज़ किया है। जो लोग घर में आलू के साथ पैटीज़ बना सकते हैं वो भी ठीक है, लेकिन जिनके पास समय नहीं है वो मार्केट से रेडीमेड हैश ब्राउन्स लेकर उनके साथ भी बहुत अच्छे से क्रिस्पी पैटीज़ का मज़ा ले सकते हैं। तो ये देखिए, जैसे कि देखने में ये डिश बहुत अच्छी लग रही है। तो आइए देखते हैं इसको हमने बनाया कैसे है। ये है एक कप WHITE PEAS, जिसको बटाना भी कहते हैं। तो इनको हमने भिगो लिया था छः से आठ घंटे के लिए, या आप पूरी रात इनको भिगा सकते हैं। अब हम इनको उबाल लेंगे। उबालने के लिए नमक और हल्दी का मैंने इसी में डाल दिया है, नमक और हल्दी को। और इसको उबालने के लिए थोड़ा सा हम एक्स्ट्रा पानी का यूज़ करेंगे। देखिए जैसे कि ये बहुत गाढ़ा होता जाता है तो एक्स्ट्रा पानी मैंने निकाल के साइड पे रख लिया है। मसाले के लिए हमने तड़के के लिए यहाँ पर अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची का दरदरा पेस्ट ले लिया है, धनिया और जीरा को ले लिया है, अजवाइन ले ली है मैंने यहाँ पर। और हम बाकी पिसे हुए अपने मसाले ले लेंगे, जिसमें कि धनिया पाउडर है, अमचूर है, हींग है, लाल कश्मीरी मिर्च है, GARAM MASALA है और अमचूर का पाउडर, CHAAT MASALA और थोड़ी सी हल्दी। बहुत सारे लोग इस रगड़े को तड़का नहीं लगाते हैं और सिर्फ उबले हुए मटर के साथ ही इसको टमाटर प्याज मिला के, चटनियाँ मिला के सर्व करते हैं। लेकिन ये मेरा थोड़ा सा डिफरेंट तरीका है। अगर आप इस तरह से RAGDA बनाएंगे तो I am sure कि आपको भी खाने में बहुत मज़ा आएगा। आप इस RAGDA को पैटीज़ के साथ खा सकते हैं या मटर कुलचा अगर आपका खाने का मन हो तो उसके साथ भी आप खा सकते हैं। अदरवाइज़ चटनियाँ डाल के वैसे भी आप इस रगड़े का मज़ा ले सकते हैं। तो मैंने बहुत थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल गरम करके उसमें साबुत अपने मसाले डाल दिए थे और अच्छी तरह से हम अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची के पेस्ट को भून लेंगे। जितना तीखा आप चाहें उतनी ज़्यादा आप हरी मिर्ची डाल सकते हैं। जब थोड़ी रॉनेस चली जाए हमारे अदरक लहसुन की तो हम सूखे रखे हुए सारे मसाले इसमें डाल देंगे। गैस की फ्लेम को हम बिल्कुल लो पे रखेंगे, जिससे कि सूखे मसाले हमारे जले नहीं। अच्छे से रोस्ट करेंगे और जो उबाल के हमने RAGDA रखा था मटर, उसको हम इसमें डाल देंगे, अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। जो मैंने पानी बचा के रखा था उसमें नीचे काफ़ी सारा स्टार्च बैठ जाता है, तो पहले हम उसको डाल लेंगे और बाद में फिर हम दूसरे पानी को डाल लेंगे। अब हम इसको अच्छी तरह से पकाएंगे। करीब 20 से 25 मिनट तक आप धीमी आंच पर अगर इसको उबालते रहेंगे, आ, हमारी पहाड़ी में बोलते हैं कढ़ाते रहेंगे, तो बहुत टेस्टी ये RAGDA बनके तैयार होता है। तो देखिए इसकी कंसिस्टेंसी धीरे-धीरे गाढ़ी होती जाती है। तो अगर आप इसको थोड़ा लिक्विड साइड पे रखें तो बेटर होगा। ये है हमारे रेडीमेड हैश ब्राउन्स। देखिए एकदम परफेक्ट ये टिक्की है। तो यहाँ पर आज मैंने कुछ को एयर फ्रायर में रख दिया है, कोई इसमें तेल वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इनमें ऑलरेडी ऑयल लगा हुआ होता है। और कुछ टिक्कियों को मैंने ट्रेडिशनली अपने तवे पे रख दिया है। तो तवे पे भी हम इसको मीडियम फ्लेम पर ही सेकेंगे और अच्छे से अलट पलट करके क्रिस्पी होने तक हम टिक्कियों को सेक लेंगे। रगड़े की कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी खाने में मज़ा नहीं आता है। और टिक्कियाँ भी देखिए एकदम से अच्छी करारी हो गई है, दो टिक्कियाँ तो ज़्यादा ही करारी हो गई हैं। और एयर फ्रायर वाली टिक्की भी आराम से हमारी अच्छी गोल्डन हो रही है। तो यहाँ पर टमाटर, प्याज, हरी चटनी, केचप या आप मीठी सौंठ का यूज़ भी कर सकते हैं। थोड़ा सा दही और हरा धनिया मैंने रेडी करके रख लिया है। तो पहले हम टिक्की को लगा लेंगे प्लेट में, उसके ऊपर गरम-गरम RAGDA डालेंगे और उसके ऊपर एक-एक करके हम हर चीज़ को लगाते जाएंगे। बहुत ही टेस्टी और अमेजिंग ये डिश बनती है। मैं जब भी अपनी पार्टीज़ के लिए इसको बनाती हूँ तो सब, सब लोगों को बहुत ही टेस्टी लगती है ये खाने में। इसके साथ थोड़ी तीखी सी आप ये हरी चटनी बनाएं। हरी चटनी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। I hope कि ये सिंपल एंड इजी रेसिपी आपको पसंद आई होगी। त्योहारों का सीज़न आने वाला है, आप भी इसको बना के ट्राई करिए। खाने में भी बढ़िया, बनाने में भी इजी। और इस रगड़े को आप बच भी जाए तो चावल के साथ भी यूज़ कर सकते हैं, ये आपकी मर्ज़ी है। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सर्व करिए और गरम-गरम अपनी टिक्की के साथ रगड़े को आप सर्व करिए और मज़ा उठाइए। And thank you for watching this video. इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। And take care. Bye bye.